नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की। आपकी स्क्रीन पर दो संपादकीय दिख रहे हैं। एक संपादकीय जिसका शीर्षक है पेंडेमिक एंड पॉल्यूशन पेन्स, इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है नो फायरवर्क्स, इसे लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से। और ये दोनों संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और क्षरण, पर्यावरण प्रभाव का आकलन के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण है। अब इन दोनों संपादकीय को एक साथ लाने का कारण यह है कि इन दोनों संपादकीय का आधार समान है। वह आधार क्या है? आधार है पटाखे जलाने पर एनजीटी का आदेश। तो आइए देखते हैं दोनों संपादकीय को एक साथ मिलाकर। देखिए, एनजीटी ने यह आदेश दिया कि 30 नवंबर तक दिल्ली एवं उसके आसपास पटाखों की बिक्री एवं उसके इस्तेमाल पर रोक लगी रहेगी। वहीं देश के उन शहरों में भी पटाखों की बिक्री और इस्तेमाल पर प्रतिबंध रहेगा जहां पिछले वर्ष नवंबर में वायु की गुणवत्ता का जो स्तर था वो बेहद खराब था। हाँ, वैसे शहर जहां पर वायु गुणवत्ता का स्तर मध्यम श्रेणी का था तो वहां पर ग्रीन पटाखों के इस्तेमाल की अनुमति दी गई है, वह भी सिर्फ दो घंटे और विशेष अवसरों पर। वह अवसर क्या है? त्योहार, जैसे दिवाली, छठ, क्रिसमस और नया साल। तो देखिए, अब हमें यह पता है कि कुछ राज्यों सहित दिल्ली पॉल्यूशन कंट्रोल कमेटी और कलकत्ता हाई कोर्ट के द्वारा वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए पटाखों पर बैन लगाने की बात कही गई है। अब ये जितने भी उपाय किए जा रहे हैं उन उपायों का उद्देश्य क्या है? उनका उद्देश्य है वायु प्रदूषण पर नियंत्रण स्थापित करना और वायु गुणवत्ता के स्तर में सुधार करना। लेकिन आजकल एक बड़ा शब्द प्रचलन में है, वह शब्द क्या है? वह है ट्विनडेमिक। ये ट्विनडेमिक क्या है? तो ट्विनडेमिक यहां पर यह है कि कोविड नाइनटीन के जो संक्रमण है उस संक्रमण से फैली हुई महामारी और उसके साथ ही प्रदूषण स्तर में वृद्धि के परिणाम स्वरूप कोविड नाइनटीन महामारी के प्रभाव में वृद्धि, तो ये दोनों साथ मिलकर क्या हो जा रहे हैं? ट्विनडेमिक हो जा रहे हैं। और यह अध्ययन किन्होंने किया है? यह अध्ययन किया है जर्मन और साइप्रस, मतलब जर्मनी और साइप्रस के अनुसंधानकर्ताओं ने। आइए एक नजर डालते हैं इस अध्ययन पे। इस अध्ययन में अमेरिका और चीन के बीमारी संबंधी आंकड़ों को शामिल किया गया और पूर्वी एशिया, यूरोप और उत्तरी अमेरिका में जो मौजूद पार्टिकुलेट मैटर हैं तो उन मैटर का उपग्रह और ग्राउंड स्तर पर क्या एक्सपोजर है उसका भी अध्ययन किया गया कोविड नाइनटीन के संदर्भ में। तो अब देखिए यहां पर कि पूर्वी एशिया के संदर्भ में क्या अध्ययन में बात कही गई है। उसमें यह कहा गया है कि पूर्वी एशिया जहां पर कि वैश्विक स्तर पर प्रदूषण सबसे खराब स्थिति पर है, तो यहां जो कोविड नाइनटीन मृत्यु हुई है उस मृत्यु का एक चौथाई जो कारण है वह किसके कारण है? प्रदूषण के कारण है।
यही यूरोप और उत्तरी अमेरिका के संदर्भ में आंकड़े क्या कहते हैं? यही आंकड़ा यूरोप के संदर्भ में 19% और उत्तरी अमेरिका के संदर्भ में 17% है। अगर सहरुग्णता की बात की जाए, मतलब कोमॉर्बिडिटी का, मतलब एक रोगी का एक साथ दो बीमारी से ग्रसित होना, तो यहां पर एक बात कही गई है कि कोविड भी हो और उसके साथ साथ कोई अगर अन्य बीमारी हो, लेकिन व्यक्ति जहां रह रहा है वहां पर अगर प्रदूषण का स्तर उच्च है तो प्रदूषण के उच्च स्तर की उपस्थिति के कारण उसकी मृत्यु का खतरा ज्यादा है। वहीं इस अध्ययन में यह बात भी कही गई है कि जो पार्टिकुलेट मैटर पॉल्यूटेंट्स हैं या पीएम प्रदूषक हैं, तो ये क्या करते हैं कि ये सक्रियता बढ़ाते हैं। किसकी? एस टू की। ये एस टू क्या है? तो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम 2। ये क्या होता है? तो ये देखिए कि lungs, arteries, heart, kidney, intestine के सेल के सेल मेम्ब्रेन में यह जुड़ा होता है और एस टू या एंजाइम जो इसमें मौजूद है वह प्रोटीन उत्पन्न करता है और यह प्रोटीन कोरोना वायरस का एक प्रवेश द्वार होता है, मतलब उसकी एंट्री पॉइंट होती है। तो परिणाम यहां पर यह होता है कि एस टू अगर ज्यादा सक्रिय हो जाता है तो फिर मानव सेल के बड़े पैमाने पर कोरोना वायरस से उसके संक्रमित होने की संभावना बनी रहती है। वहीं इन सबसे अलग हार्वर्ड के अनुसंधानकर्ता ने भी यह पाया कि अगर पीएम 2.5 के स्तर में एक माइक्रोग्राम की भी वृद्धि होती है तो फिर कोविड 19 संक्रमण से जो होने वाली मौत की दर है उसमें 11% की भी वृद्धि देखी गई है। अब अगर इन अध्ययनों के आधार पर एनजीटी के द्वारा पटाखे के इस्तेमाल एवं उसकी बिक्री पर बैन की समीक्षा की जाए तो फिर एनजीटी के द्वारा उठाया गया यह कदम सही जान पड़ता है। परंतु यहां सवाल यह है कि दिल्ली एवं उसके आसपास जो प्रदूषण स्तर है उस प्रदूषण स्तर में कमी के जो प्रयास किए जा रहे हैं क्या वो पर्याप्त हैं? ऐसा प्रश्न इसलिए किया जा रहा है क्योंकि दिल्ली में खराब वायु गुणवत्ता स्तर के अगर कारणों की बात की जाए तो हमें पता है कि वे मुख्य कारण कौन-कौन से हैं। कारण है स्टेबल बर्निंग, जिसका अर्थ है कि पंजाब और हरियाणा के किसानों के द्वारा खेतों में जो खड़ी पराली है उसमें आग लगाना। दूसरा, परिवहन साधन। परिवहन साधन इसमें कौन सा? तो निजी परिवहन साधनों का प्रयोग करना। तीसरा, निर्माण गतिविधि, खासकर भवन निर्माण गतिविधि। और चौथा, सड़कों पर जो मौजूद धूल है उन धूलों का उड़ना। अब यहां पर यह है कि समाधान क्या प्रस्तुत किया जा रहा है, तो जैसे पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया गया या सब्सिडी युक्त हैप्पी सीडर किसानों को देना ताकि जो खेतों में खड़ी पराली है उसको समाप्त किया जा सके, और फिर परिवहन व्यवस्था में ऑड और इवन का प्रयोग करना। लेकिन असली वजह को नजरअंदाज किया गया है। वह क्या है? देखिए, स्टबल बर्निंग की अगर बात की जा रही है तो उसका कारण क्या होता है? उसका कारण है निःशुल्क पानी और बिजली की उपलब्धता किसानों को करना, और दूसरा कारण है मिनिमम सपोर्ट प्राइस का होना। निःशुल्क पानी और बिजली की जो हम यहां पर बात कर रहे हैं वह पंजाब और हरियाणा के किसानों के संदर्भ में है।
तो अब इससे यह होता है कि पंजाब और हरियाणा के किसानों की निर्भरता वर्षा पर कम हो जाती है, तो फिर बुआई देर से होती है, जिस कारण एक फसल के अंतिम रूप से तैयार होने और दूसरे फसल के बुआई प्रारंभ होने के बीच का अंतर क्या होता है, वह कम हो जाता है। और यह जो स्थिति है, तो इस स्थिति में खेत में खड़ी पराली को नष्ट करने के लिए किसान क्या करते हैं कि उसमें आग लगाते हैं। क्यों? इसलिए ताकि अगली फसल की बुआई प्रारंभ हो सके। खेतों में खड़ी ये पराली मुख्य रूप से गेहूं और चावल की होती है, जिसका कारण इन फसलों पर एमएसपी का आसानी से प्राप्त होना है। वहीं अगर औद्योगिक प्रतिष्ठान की हम बात करें तो विशेषकर इसके अंतर्गत शामिल हैं पॉलिथीन निर्माता। साथ ही लोक व्यवहार भी काफी हद तक इसके लिए जिम्मेवार है। वह इस तरीके से कि लोग प्लास्टिक और रबड़ को इकट्ठा कर कर उसमें आग लगाते हैं। साथ ही दिल्ली में अगर हम सार्वजनिक परिवहन की बात करें तो सार्वजनिक परिवहन दिल्ली में पर्याप्त संख्या में मौजूद नहीं है। अब हमें यह पता है कि कोविड नाइनटीन जोखिम से पहले ही नीति निर्माताओं के द्वारा नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम को लाया गया, जिसका लक्ष्य क्या है? इसका लक्ष्य है पार्टिकुलेट मैटर में 2024 तक 20 से 30% तक की कमी करना। अब एक और चिंता है, वह चिंता इस बात की है कि जिस प्रकार से पटाखे पर बैन लगाया गया है तो फिर पटाखा उद्योग का क्या होगा। देश में कुल पटाखा उत्पादन का 90% उत्पादन तमिलनाडु में किया जाता है और अगर उसके आउटपुट कॉस्ट की हम बात करें तो इस वर्ष वह कितना है, 2300 करोड़ रुपए का। अब इसका मतलब यहां पर यह है कि अगर पटाखे पर बैन लगता है तो पटाखा निर्माण से संबंधित जो लोग हैं उनको आर्थिक रूप से नुकसान होगा। तो फिर इसके क्या उपाय होने चाहिए? तो दो उपायों पर हम यहां पर बात कर सकते हैं, एक त्वरित उपाय और दूसरा दीर्घकालिक उपाय। त्वरित उपाय के अंतर्गत यह व्यवस्था हो सकती है कि पटाखा उत्पादक और पटाखा उद्योग से जुड़े हुए जो श्रमिक हैं उनकी आर्थिक मदद की जाए, और वहीं दीर्घकालिक रूप से यहां पर यह बात हो सकती है कि पटाखा निर्माण क्षेत्र में अन्य आर्थिक क्रियाकलापों का भी विस्तार किया जाना चाहिए ताकि लोगों की निर्भरता पटाखा निर्माण पर ही ना हो। अब हम यह जानते हैं कि कोविड नाइनटीन से पहले ही स्वास्थ्य संबंधी समस्या के रूप में पर्यावरण प्रदूषण मौजूद था, परंतु कोविड नाइनटीन ने इसके जोखिम स्तर को और बढ़ा दिया। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने पटाखे पर एनजीटी के बैन संबंधी आदेश पर चर्चा की। बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है फोर इयर्स ऑन। इस संपादकीय को लिया गया है बिजनेस स्टैंडर्ड से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है नोटबंदी के चार साल। हमें यह पता है कि 8 नवंबर 2016 को भारत सरकार ने गांधी श्रृंखला के 500 और 1000 रुपए के नोट को विमुद्रित किया था और फिर उसके स्थान पर नए 500 रुपए और 2000 रुपए के नोटों को प्रचलित किया गया था।
अब नोटबंदी के चार साल पूरे होने के अवसर पर प्रधानमंत्री ने नोटबंदी के पक्ष में ट्वीट किया है। अपने इस ट्वीट में प्रधानमंत्री ने तीन क्षेत्रों में नोटबंदी की सफलता को स्वीकार किया है। ये कौन-कौन से हैं? पहला, काले धन में कमी आई है। दूसरा, कर अनुपालन में सुधार हुआ है। इसका मतलब यहां पर यह है कि जो कर संबंधी नियम है तो पहले की तुलना में नोटबंदी के बाद लोग कर संबंधी नियमों का पालन कर रहे हैं और जो प्रणाली है उस पूरी प्रणाली में पारदर्शिता में सुधार हुआ है। अब देखिए कि अगर सरकार के नजरिए की हम बात करें तो सरकार के नजरिए के अनुसार अर्थव्यवस्था के औपचारिकरण, औपचारिकरण का अर्थ यहां पर यह है कि जितने भी आर्थिक क्रियाकलाप हो रहे हैं उन आर्थिक क्रियाकलाप से संबंधित आंकड़ों का सरकार के पास उपलब्ध होना और भुगतान में डिजिटलीकरण को बढ़ाने के लिए सरकार के द्वारा कई कदम उठाए गए हैं, जैसे जैम मतलब जनधन, आधार और मोबाइल, एकीकृत भुगतान व्यवस्था मतलब यूपीआई, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो इनका परिणाम यह हुआ कि ना केवल इससे लेन देन में सुगमता आई बल्कि इससे संबंधित जो पारदर्शिता है उसमें भी वृद्धि हुई। और ये जितने भी कदम उठाए गए हैं इन्हीं कदमों की श्रृंखला का एक भाग है नोटबंदी। अगर हम नोटबंदी से पहले और नोटबंदी के बाद के कुछ आर्थिक क्रियाकलापों की तुलना करें तो हम यह देखते हैं कि आईएमपीएस मतलब इमीडिएट पेमेंट सर्विस में नोटबंदी के बाद शुरुआत में तेजी आई थी, लेकिन बाद में यह देखा गया कि आईएमपीएस का जो स्तर है वह नोटबंदी के पहले वाले स्तर पर पहुंच गया। वहीं अगर हम मुद्रा प्रचलन की बात करें जो जीडीपी के प्रतिशत के रूप में किया जाता है, तो मुद्रा प्रचलन हम क्या देखते हैं कि 2015-16 में मुद्रा प्रचलन कितना था जीडीपी के हिसाब से 12.1%, जो 2018-19 में कितना हुआ 11.2%। मतलब ये कि नोटबंदी के बाद भी अगर मुद्रा प्रचलन का हम स्तर देखें तो नोटबंदी से पहले और नोटबंदी के बाद वह लगभग हमें क्या दिखता है, समान दिखता है। वहीं अगर हम टैक्स कलेक्शन की बात करें तो यहां पर यह सही है कि नोटबंदी के बाद के अगर हम एक वर्ष की बात करें तो एक या दो वर्षों में इसमें उछाल देखने को मिला, लेकिन बाद में क्या हुआ कि बाद में फिर 2012-13 के स्तर पर पहुंच गया। वहीं अगर हम कर के दायरे में आने वाले लोगों की बात करें तो 2018-19 वित्तीय वर्ष के लिए फरवरी 2020 तक जो आयकर रिटर्न करने वाले लोगों की संख्या की बात करें तो यह संख्या कितनी है, 5.8 करोड़। यह तो सही है, लेकिन देखिए यहां पर क्या बात गौर करने लायक है। गौर करने लायक बात यहां पर यह है कि 5 लाख रुपए से ऊपर की आय घोषणा करने वाले लोगों की संख्या कितनी है, वह महज 1.46 करोड़ है।
वहीं अगर नोटबंदी की तुलना हम क्षेत्र के आधार पर करें, मतलब संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र की बात करें, तो अब संगठित क्षेत्र को कितना लाभ हुआ है इससे संबंधित जो आंकड़े हैं उसका खुलासा होना बाकी है। परंतु इस नोटबंदी के कारण असंगठित क्षेत्र को काफी नुकसान हुआ, क्योंकि असंगठित क्षेत्र में ज्यादातर लेन देन नगद में किए जाते हैं। असंगठित क्षेत्र जिसका भारतीय अर्थव्यवस्था में 90% योगदान है, के नुकसान पहुंचने के कारण उससे संबंधित लोगों की आय प्रभावित हुई। लोगों की आय प्रभावित होने के कारण बाजार में मांग में कमी हुई और फिर उसका प्रभाव अन्य क्षेत्रों पर भी देखा गया, जिसके परिणाम स्वरूप निवेश दर में कमी हुई और निवेश दर में कमी होने से जीडीपी में कमी देखी गई और सबसे बड़ा असर यह पड़ा कि रोजगार सृजन की दर कम हो गई। तो अब यहां पर यह है कि आरबीआई ने खुद जो आंकड़े जारी किए हैं उन आंकड़ों के अनुसार नोटबंदी से संबंधित नोट 500 रुपए के और 1000 रुपए के वह बैंक में वापस आ गए। तो अगर नोटबंदी के लक्ष्य को प्राप्त करने में अगर सरकार असफल रही है तो इसका कारण अगर सरकार के स्तर पर जहां रणनीति और प्रबंधन में कमी है, वहीं बैंक कर्मियों सहित अन्य की भूमिका को भी इसमें नकारा नहीं जा सकता है। तो इस प्रकार इस संपादकीय में हमने नोटबंदी के 4 वर्ष पूरे होने पर प्रधानमंत्री द्वारा किए गए ट्वीट की समीक्षा की। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है ऐश्वर्या रेड्डी। इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र, सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इसका आधार क्या है? इसका आधार है ऐश्वर्या रेड्डी आत्महत्या। मामला यह है कि लेडी श्रीराम कॉलेज में ऐश्वर्या रेड्डी सेकेंड ईयर की स्टूडेंट्स थी और इन्होंने सुसाइड कर लिया। सुसाइड नोट में इन्होंने लिखा कि उनकी आत्महत्या का कारण उनकी पढ़ाई के कारण परिवार का आर्थिक तंगी का सामना करना है। अब हमें यह पता है कि कोविड 19 महामारी के प्रसार को रोकने के लिए शिक्षण संस्थानों को बंद कर दिया गया, परंतु शिक्षा के वैकल्पिक व्यवस्था के रूप में ऑनलाइन शिक्षा को प्रारंभ किया गया। अब ऑनलाइन शिक्षा को प्राप्त करने के लिए छात्रों के पास कुछ सामग्रियों का होना आवश्यक है, जैसे लैपटॉप, स्मार्टफोन, इंटरनेट कनेक्शन। अब इन सामग्रियों तक उनके बच्चों की पहुंच हो, इसके लिए परिवार ने अपनी बचत का उपयोग किया। यहां पर इसलिए बचत की बात कही जा रही है क्योंकि लॉकडाउन की इस अवधि में कई परिवारों के रोजगार समाप्त हो गए और उनके रोजगार के समाप्त होने के कारण उनकी आय सीमित हो गई, तो फिर इस अवधि में उन्होंने अपनी बचत का उपयोग किया। परंतु कई ऐसे परिवार हैं जिनकी सीमित आय और सीमित बचत या नगण्य बचत के कारण उनके बच्चों के समक्ष इन सामग्रियों को प्राप्त करने में कठिनाइयां आई। अब देखिए, हमें यह पता है कि जब भौतिक कक्षा या फिजिकल अगर क्लास की बात हो तो जब वहां छात्र उपस्थित होते हैं तो फिर वो अपने मित्र के साथ बैठते हैं, उनके साथ वो अपनी कठिनाइयों को साझा करते हैं और फिर जो मित्र होते हैं या फिर जो अन्य शिक्षक होते हैं उन कठिनाइयों को दूर करने का भी प्रयास करते हैं। परंतु डिजिटल क्लासरूम ने क्या किया कि इसने भौगोलिक, जातिगत और लैंगिक इस असमानता को और गहरा कर दिया और जो बच्चे पहले से ही वंचित थे उनकी वंचना को और ज्यादा गहरा कर दिया। महामारी के संकट ने रेखांकित किया क्या कि जो शिक्षण संस्थान है वह केवल छात्रों को एक सक्षम प्रशिक्षु यंत्र बना रहा है, बिना छात्रों की आर्थिक स्थिति को जाने और बिना उनकी भावनात्मक स्थिति का देखभाल किए। महामारी ने शिक्षा प्राप्ति की समस्या को दूर करने के लिए तकनीक को एक बेहतर माध्यम बनाया, परंतु चाहे वह राज्य हो चाहे वो शिक्षण संस्थान हो, वो कई मामले में चूक गए। वो अपने उत्तरदायित्व को निभाने में चूके। वो इस तरीके से कि युवा और वंचित को उन्होंने सामुदायिक स्तर पर कोई सुरक्षा प्रदान नहीं किया। परिणाम यह निकला कि खास तबका, खास वर्ग और खास क्षेत्र के बच्चे शिक्षा से वंचित हुए या शिक्षा वंचना का शिकार हुए। तो अब आवश्यकता इस बात की है कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार और संपूर्ण शिक्षा प्रणाली यह जो असमानता का संकट है, इस असमानता के संकट को बढ़ने से रोके और इसको बढ़ने से रोकने के लिए जो असमानता है उससे संबंधित डेटा और सूचना का संग्रह करें, छात्रों की मानसिक स्थिति की पहचान और उस पर त्वरित प्रतिक्रिया के लिए एक प्रणाली का विकास करें, साथ ही यह जो डिजिटल वंचना है इसको दूर करने का प्रयास करें। तभी लाखों युवा भारतीय अपने भविष्य और अपनी आकांक्षा के प्रति सकारात्मक रहेंगे। मतलब ये कि लाखों युवा भारतीयों के भविष्य और आकांक्षा को तभी बचाया जा सकता है। तो इस प्रकार हमने आज तीन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा की जो अलग-अलग विषय वस्तु से संबंधित थे। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न यहाँ पर यह है कि शिक्षा पहुंच पर कोविड के प्रभाव की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.